अगर आप sbi bank से लोन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। वीडियो में आगे बात करेंगे आज के टाइम में sbi bank से personal loan लेने पर कितना इंटरेस्ट देना होगा, क्या-क्या फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होगी, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स बैंक को देने होंगे। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक वॉच कर लेना। बट उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलें वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से आज के टाइम में personal loan लेने पर मिनिमम टेन परसेंट का इंटरेस्ट बैंक को देना होगा। अगर लोन अमाउंट की बात करें, sbi bank से आप मिनिमम पच्चीस हज़ार का personal loan ले सकते हैं। मैक्सिमम लोन की बात करें, आप बैंक से बीस लाख तक का लोन ले सकते हैं। personal loan वापस करने के लिए बैंक की तरफ से मैक्सिमम छः साल का टाइम दिया जाता है ताकि आप अपना लोन बैंक को वापस कर सकें। चलें नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आप आज के टाइम में sbi bank से personal loan लेते हैं तो आपको वन पॉइंट फाइव परसेंट का प्रोसेसिंग फीस बैंक को देना होगा। चलें बात करते हैं आज के टाइम में कौन-कौन लोग स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से personal loan ले सकते हैं। साथ में बात करेंगे क्या-क्या फॉर्मेलिटीज़ आपको पूरी करनी होंगी। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आपकी सरकारी नौकरी है या फिर आप किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं, आपकी प्राइवेट नौकरी है, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, बिजनेसमैन हैं या फिर आपकी अच्छी इनकम है तो आप sbi bank में personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप फॉर्मेलिटीज़ पूरी करते हैं तो आपका लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से personal loan लेने के लिए आपकी मिनिमम एज 18 इयर्स होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 70 इयर्स होनी चाहिए। साथ में आपकी मंथली इनकम पंद्रह हज़ार रुपये होनी चाहिए। चलें बात करते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको बैंक को देने होंगे। बट उससे पहले अगर आप किसी भी बैंक के कस्टमर हैं और बैंकों के fixed deposit, recurring deposit, senior citizen saving scheme, PPF scheme या फिर किसी भी लोन के बारे में फुल वीडियो चाहते हैं, फुल इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर आपको हर बैंक का वीडियो मिल जाएगा और आने वाले टाइम में मिलता रहेगा।
SBI bank se personal loan लेने के लिए आपको अपना ID proof, resident proof, income proof, salary slip, bank account statement bank को देना होगा। बट याद रहे, अगर आप बैंक की दी हुई फॉर्मेलिटीज़ पूरी करते हैं, बैंक आपका personal loan अप्रूव कर देगा। अगर आप फॉर्मेलिटीज़ पूरी नहीं करते हैं, बैंक आपका लोन अप्रूव नहीं करेगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चले मिलते हैं नेक्स्ट।